नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, वेलकम करता हूँ एक बार फिर से आप सबों का मेरे इस Organic green garden चैनल पर, और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूँ कि आप भी बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हमारी रूफटॉप गार्डनिंग की एक ओवरव्यू आप देखने वाले हैं। बने रहे इस वीडियो में, बहुत ही ये इंटरेस्टिंग वीडियो होगी क्योंकि आ, बहुत सारे ऐसे जो वेजिटेबल है या बहुत सारे ऐसे फ्रूट वाले पौधे होते हैं जिन्हें आप बड़ी आसानी से छत पर भी लगा सकते हैं। अगर आप हमारे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो आप हमारे वीडियो देखते ही होंगे कि किस तरह से हमारी वीडियो होती है पूरे स्टेप बाय स्टेप। जिस भी पौधे को हमें ग्रो करनी होती है उसके लिए हमें किस तरह की मिट्टी इस्तेमाल करनी चाहिए, कौन सी खाद, कौन सी फर्टिलाइज़र और कौन सी स्टेप में हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, पूरी अपडेट के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट अपडेट के साथ बनती है। तो शायद आपने देखे होंगे आज की वीडियो में मैं आपको ओवरव्यू यह दिखाने वाला हूँ, जो कि आप देखेंगे कि हम अपने टेरेस के ऊपर भी बहुत सारे ऐसे सब्जियाँ हैं या फिर फ्रूट वाले जो पौधे हैं उन्हें हम आसानी से लगा सकते हैं और अच्छे खासे इनके जो फ्रूट है, इनके जो वेजिटेबल है वो अच्छे से भी लग जाती है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है गन्ने, ये शुगर केन प्लांट है और आप देख सकते हैं एक प्लास्टिक की टब में हमने ग्रो करा था और इनके दो चार बीज हमने लगाया था और अभी आप देख सकते हैं इतने सारे इनमें शुगर केन प्लांट जो गन्ने हम कहते हैं वो लगी हुई है बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से दोस्तों। और यकीन मानिए ये जो गन्ना है इनकी रस, इनकी मीठा इतनी ज़बरदस्त इनकी मिठास है कि बस कहिए ही मत। खास करके सबसे बड़ी तो खासियत यह है दोस्तों कि इसे बिल्कुल हमने ऑर्गेनिक रूप से उगाया। कोई भी यूरिया या फिर केमिकल जो रासायनिक डीएपी या फिर पोटास है उसका हमने इस्तेमाल नहीं करा है। ये प्योर ऑर्गेनिक है और ज़बरदस्त तरीके इसकी जो इसकी हार्वेस्टिंग है आप देख सकते हैं कितने सारे गन्ने बने हुए हैं। एक ही गमले में शायद अगर हम काउंट करें तो इसमें 20 गन्ने ज़रूर होंगे। ये देख सकते हैं साइज़ भी बहुत ही परफेक्ट है। तो आप भी इस तरह के गन्ने को आप आसानी से गमले में लगा सकते हैं। इसकी कंप्लीट वीडियो हमने बना रखा है दोस्तों। अगर आप भी इस तरह से गन्ने को लगाना चाहते हैं तो इसकी कंप्लीट वीडियो की लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसकी लिंक हमने मेंशन करा है। अगर आप इसकी लिंक पे टच करेंगे तो आप इसकी कंप्लीट वीडियो में शिफ्ट हो जाएंगे और इसकी कंप्लीट वीडियो पूरी डिटेल के साथ आप देख सकते हैं। गन्ने को हमें कब लगानी चाहिए, इन्हें किस तरह की खादें, कौन सी मिट्टी आ, किस तरह से हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, पूरी अपडेट के साथ है। वैसे गन्ने गन्ने को दोस्तों आप आ, अगर बेस्ट मौसम की बात करें हम तो अक्टूबर से नवंबर का मंथ जो है वो सबसे अच्छी मौसम होती है। और बसंत का मौसम की बात करें अगर गर्मियों के मौसम में तो फरवरी से मार्च के मौसम में गन्ने के पौधे लगाए जाते हैं। इनके छोटे-छोटे गन्ने के गांठ से इनकी बीज तैयार होती है। तो अगर आप इस वीडियो को देखेंगे तो पूरी कंसेप्ट आपको कंप्लीट हो जाएगी, डिटेल से आप जान सकेंगे कि गन्ने को हमें किस तरह से लगानी चाहिए।
ये देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त इसकी वीडियो है दोस्तों। और एक बार अगर आप गन्ने लगा लेते हैं तो इसके नीचे से बहुत सारे पप्स निकलते हैं दोस्तों, छोटे-छोटे पौधे निकलते रहते हैं। इस तरह से आपके गन्ने के पौधे कभी ख़त्म नहीं होने वाले हैं, बहुत सारे इनसे पौधे भी तैयार हो जाते हैं नीचे से। तो आप चाहें तो इसके नीचे से जो पौधे निकलते हैं उसे आप डिवाइड करके और भी पौधे तैयार कर सकते हैं। अगर आप लगाना चाहते हैं तो अक्टूबर से नवंबर के बीच में लगा सकते हैं या फिर फरवरी के मार्च के बीच में लगा दें। गन्ने दोस्तों लगभग आठ से दस महीने के समय ले लेता है इसे बिल्कुल मैच्योर होने में। तो आप इसे लगा सकते हैं, इसकी कंप्लीट वीडियो आप देख सकते हैं और वाकई में रिजल्ट दोस्तों कुछ आपको भी इस तरह से मिल सकती है। ये देख सकते हैं गमले में सिर्फ इतने ज़बरदस्त तरीके से गन्ने का पौधा तैयार होना बहुत ही बड़ी बात है, ख़ास करके ऑर्गेनिक हो तो फिर क्या कहने। ये देख सकते हैं कमाल के इनके पौधे बने हैं दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त हम कह सकते हैं। और एक बार आप इस तरह के एक दो बीज लगा लेते हैं तो सालों साल इनके पौधे खुद से तैयार होते रहते हैं। इनके नीचे से छोटे-छोटे बहुत सारे पौधे तैयार होते हैं। ये देख सकते हैं, बहुत ही बेमिसाल है दोस्तों।
तो चलिए अगली कुछ और मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हमने अपने छत के ऊपर कितने सारे सब्जियाँ और बहुत सारे ऐसे फ्रूट वाले जो पौधे होते हैं हमने आसानी से ग्रो करा है। अभी चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ककड़ी, लॉन्ग मेलन, जिसे गर्मियों के मौसम में खूब खाया जाता है। ये देख सकते हैं दोस्तों, 10 इंच की ये मिट्टी के गमले हैं और आप देख सकते हैं 10 गमले में हमने इन ककड़ी को हमने लगाया था गर्मियों के मौसम में। इसे आप फरवरी से मार्च के बीच में लगा सकते हैं और देख सकते हैं बहुत सारे इनके फ्रूटिंग है दोस्तों। इतने ज़बरदस्त तरीके से इसकी जो फ्रूट है वो लगी है कि बस कहिए ही मत। इस तरह से छोटे से आप मचान, बम्बू स्टिक जो होती है लकड़ी के सहारे से इस तरह से आप मचान बना सकते हैं। और यकीन मानिए दोस्तों बहुत सारी फ्रूटिंग लगती है, आप देख सकते हैं। आ, दस गमले हैं और इस तरह से हर गमले में एक से दो पौधे हमने लगाया था और इनकी बेल अभी भी फैल रही है। और फ्रूट आप इसे तोड़ते जाएं, तोड़ने के बाद बहुत सारे इसे फ्रूटिंग फिर से लगती है, मतलब तीन चार बार आप इसके फ्रूट को तोड़ सकते हैं। डे बाय डे बहुत सारी फ्लावरिंग होती है, इनमें फ्रूटिंग लगती है और इस तरह से गर्मियों के दिनों में खूब आप लुत्फ़ ले सकते हैं। गर्मियों के मौसम में खीरा, ककड़ी, वाटरमेलन, तरबूज जो है उनकी आ, उन्हें खाना तो शायद आप जानते ही होंगे कि कितने ही आ, मस्त होती है, कितनी ही आ, बहुत ही लुत्फ़ हम लेके इसे खाते हैं। इनके साइज़ आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत ही लंबी है। जब भी आप ककड़ी को लगाते हैं तो आप कोशिश करें हाइब्रिड किस्म के लगाएँ। हाइब्रिड वाले जो बीज होते हैं दोस्तों, उनसे पौधे अच्छे बनते हैं, इनमें बीमारियाँ कम लगती हैं और फ्रूटिंग जल्दी लगने लगती है। पौधे भी अच्छी होती है, आप देख सकते हैं कितने सारे फ्रूटिंग लगी हुई है। बस ककड़ी को लगाने के लिए प्रॉपर हमें सॉइल तैयार करनी होती है, एक ऐसी सॉइल जिसमें खाद अच्छी तरह से हो, आपकी रिच सॉइल होनी चाहिए। तो इसकी डिटेल से वीडियो आप देख सकते हैं। इसकी वीडियो हमने पूरी अपडेट के साथ बनाया है दोस्तों कि ककड़ी को लगाने के लिए हमें किस तरह की मिट्टी, कौन सी खाद और किस तरह से हमें इनके पौधे को तैयार करनी चाहिए। ये पूरी अपडेट है दोस्तों, पूरे डिटेल के साथ है। अगर आप देखेंगे तो इसकी मिट्टी को भी आप इस तरह से तैयार कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है इसकी मिट्टी को तैयार करना। अगर सही से मिट्टी आप जान जाएंगे तो कुछ इस तरह से पौधे आपके तैयार होंगे और इस तरह से आप अपने टेरेस के ऊपर, रूफ टॉप के ऊपर इस तरह से बहुत सारे ककड़ी है, वाटरमेलन है और भी बहुत सारे ऐसे फ्रूट वाले पौधे हैं जिन्हें आप इसे उगा सकते हैं। हाल ही में एक वीडियो हमने आपके साथ शेयर करा था, आपने देखे होंगे जो वाटरमेलन है, जो तरबूज थी, उनकी फ्रूटिंग तो दोस्तों अमेजिंग थी, बहुत ही ज़बरदस्त थी। ये देख सकते हैं। तो इस तरह से ककड़ी को भी आप लगा सकते हैं। इसकी वीडियो अभी आप देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आप जा सकते हैं। एक लिंक हमने दिया हुआ है ककड़ी के नाम से, लॉन्ग मेलन के नाम से। अगर आप इस लिंक पे टच करते हैं तो डायरेक्ट आप इसकी वीडियो में चले जाएंगे और इसकी कंप्लीट वीडियो पूरी डिटेल के साथ आप देखेंगे कि ककड़ी को उगाना कितनी ही आसान है। साथ ही दोस्तों खीरा उगाने का भी एक वीडियो है जो कि आप देखेंगे तो आप भी खीरा को अपने टेरेस के ऊपर, अपनी बालकनी में कहीं भी आप इसे उगा सकते हैं। बस अच्छी से इसकी अच्छी इन्फॉर्मेशन अगर आपके पास हो तो आप भी बहुत सारे ऐसे फ्रूट है जो कि अपने टेरेस के ऊपर आप उगा।
आफ्टर 66 डे दोस्तों पूरे सड़सठ दिन हुए हैं और सड़सठ दिन के बाद के रिजल्ट दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे ककड़ी के पौधे में इतने सारे फ्रूटिंग लगी है कि आप दोस्तों अगर आप सामने से देखेंगे तो आपको यकीन नहीं होगी। इतने सारे फ्रूट, वो भी दोस्तों ये मिट्टी के गमले हैं, लगभग 12 इंच के मिट्टी के गमले हैं जिसमें हमने आ, इतने सारे पौधे ग्रो करा है और इतने सारे फ्रूट दोस्तों एक साइड से अगर आप ये फ्रूट को देखेंगे तो मुझे लगता है कि आपको काउंट करना काफ़ी मुश्किल होगी। साथ ही अगर आप इसके बैक साइड भी देखेंगे तो जस्ट इसके बैक साइड भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से फ्रूट लगी है दोस्तों। तो आप भी ककड़ी को आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ककड़ी जो है दोस्तों अगर आप लगाते हैं तो लगभग 35 से 40 दिन के बाद इसमें जो फ्रूट है वो ज़बरदस्त तरीके से आने लगती है। अभी आप देख सकते हैं बहुत सारे फ्रूट हमारे जो है हार्वेस्ट करने के काबिल भी है और बहुत सारे छोटे-छोटे फ्रूट अभी भी लग रही है। तो चलिए अभी हम इस फ्रूट को हार्वेस्ट करेंगे और कुछ हम इसके फ्रूट की साइज़ को जो है हम यहीं पे टेस्ट करने वाले हैं दोस्तों।
और, और अभी फ्रूट के साइज़ दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी ये लंबी हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं। मतलब इतने लंबे फ्रूट की साइज़ होना बहुत ही मायने रखता है, वो भी दोस्तों गमले में। चलिए फ़िलहाल अभी हम एक फ्रूट को तोड़ते हैं और इनके जो टेस्ट है ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसे हम तोड़ते हैं दोस्तों, इसे हम, ये रहा बिल्कुल फ्रेश ताज़ी और ऑर्गेनिक है दोस्तों, ये प्योर ऑर्गेनिक है। और ख़ास करके गर्मियों के सीज़न में इसे खाना तो काफ़ी आनंदित है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से। और इसे खाना अगर आप इसके स्वाद, अच्छे स्वाद आप लेना चाहते हैं तो इनकी साइज़ परफेक्ट ये साइज़ है दोस्तों। अगर ज़्यादा मोटी हो जाएगी तो इनके स्वाद जो है वो काफ़ी डिफरेंट हो जाते हैं। तो अभी हमारे पास ये नमक है, थोड़ी सी मिर्च की पाउडर है, तो चलिए इसे हम यहीं चखेंगे। और चलिए, ज़बरदस्त है दोस्तों, लाजवाब स्वाद है इसकी। इनमें जो पानी की जो मात्रा है दोस्तों लगभग 95% इसमें पानी की मात्रा है, जो हमारे शरीर को डिहाइड्रेट हाइड्रेट से बचाती है। और खीरा और ककड़ी गर्मियों के मौसम में खाना हमारे हेल्थ के लिए, हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं दोस्तों। वाह, ज़बरदस्त है ये। ये एक पूरी फैमिली आप खा सकते हैं। आप ये देख सकते हैं लगभग दस गमले में हमने ग्रो करा है। बहुत सारे फ्रूट है दोस्तों, और एक बार जब फ्रूट लग जाती है, जब इनके देख सकते हैं ये छोटे फ्रूट जब लगती है तो इन्हें साइज़ की जब साइज़ बढ़ने के लिए लगभग तीन से चार दिन के लिए जो काफ़ी समय होता है, मतलब छोटे जो साइज़ है वो बहुत ही जल्दी बढ़ जाती है और आप हर तीन दिन चार दिन में आप इसे हार्वेस्ट कर सकते हैं। चलिए आप भी इस तरह से उगा करके मज़ा ले सकते हैं दोस्तों, खास करके गर्मियों के मौसम में। जगह की कमी है तो आप इस तरह से ककड़ी या फिर खीरा को उगा सकते हैं। और अगर इसकी डिटेल से वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक कर सकते हैं। इसकी कंप्लीट एक लिंक हमने मेंशन करा है, एक लिंक हमने दिया है कि इसे हमने ककड़ी को किस तरह से ग्रो करा है, इसकी मिट्टी हमने किस तरह से तैयार किया करा है, सॉइल मिक्सचर किस तरह के खाद, पूरी स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को हमने बनाया है दोस्तों। अगर आप शुरू से इसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चेक कर सकते हैं, इसकी पूरी कंप्लीट एक वीडियो की लिंक हमने दे रखा है। तो फिलहाल अभी आप चेकआउट कर सकते हैं। इधर भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़बरदस्त है ये, लंबे साइज है। और भी इधर आप देख सकते हैं और इधर भी देख सकते हैं। फ्रूट बहुत सारे हैं दोस्तों। अभी तो मैं आपको एक साइड की ही फ्रूट आपको दिखा रहा हूँ। जस्ट अगर आप इसके बैक साइड देखेंगे तो और भी फ्रूट लगी हुई है। हम्म, काटो। और ये आप देख सकते हैं, चलिए मैं आपको सामने से इसकी ग्रोथ दिखा सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, ये दो, ये देख सकते हैं दोस्तों, गजब की मुठिया जो है इसे जो गुच्छे के रूप में ये निकल के आई है। और यहाँ से भी मैं आपको दिखाऊंगा इस तरह से, अगर आप चाहें तो छोटे-छोटे जगह में धनिया को अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, ये आप देख सकते हैं। चलिए मैं इसे कुछ गुच्छे जो है उखाड़ के मैं आपको दिखलाता हूँ कि किस तरह की इसकी जो गुच्छे बने हुए हैं, ये आप देख सकते हैं।
तो ये है हमारा दोस्तों कोरिएंडर। अभी देख सकते हैं ये प्लास्टिक की टब है और ज़्यादा गहराई नहीं है दोस्तों, इसमें मैक्सिमम पाँच से छः इंच की गहराई है। और अभी आप देख सकते हैं हमारे धनिया की जो ग्रोथ है वो काफ़ी बेमिसाल हो चुकी है। धनिया को अगर आप सही से ग्रो करना चाहते हैं तो इनके लिए मिट्टी बहुत ही ध्यान रखनी होती है। अगर आपकी धनिया को आप चाहते हैं कि धनिया हमारी कुछ इस तरह से बढ़े तो इसकी मिट्टी जब आप तैयार करते हैं, जो आप मिट्टी अपने खेत से या फिर गार्डन से लेते हैं, उस मिट्टी को बारीक कर ले पूरी, अच्छे से उसे क्रश करके उसे आप बारीक कर ले और किसी छन्नी की मदद से आप उसे छान ले। छानने के बाद आपकी मिट्टी बहुत हल्की हो जाती है और इस हल्की मिट्टी में आप 40 परसेंट साधारण सा मिट्टी और 40 परसेंट गोबर की खाद, उसमें 20 परसेंट आप रेत मिक्सअप कर दें और इस तरह से मिट्टी आपको बिल्कुल तैयार हो जाएगी। ये बिल्कुल वेल ड्रेन होती है, बिल्कुल भुरभुरी हो जाती है। और ऐसे मिट्टी में जब आप धनिया लगाते हैं तो धनिया की जो रूट है वो काफ़ी तेज़ी से डेवलप होती है मिट्टी के अंदर में। अब देखेंगे इस तरह से अगर पौधे की जो धनिया की रूट अच्छे से फैलती है तो आप देखेंगे ओवरऑल इसकी जो ग्रोथ है वो काफ़ी ऊपर निकलती है, काफ़ी हेवी निकलती है। ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो इस तरह से आप धनिया को लगा सकते हैं। धनिया को जब भी आप लगाते हैं, अगर इसकी जर्मिनेशन आप जल्दी चाहते हैं तो आप इसे दो टुकड़े में क्रश कर सकते हैं। आ, आ, दो टुकड़े में आप इसे अलग कर सकते हैं। धनिया को आप क्रश करेंगे तो आप देखेंगे बहुत ही आसानी से धनिया के जो बीज है वो दो हिस्से में अलग-अलग हो जाते हैं और ऐसे धनिया जल्दी जर्मिनेशन होती है। इससे भी बड़ी बात है दोस्तों, अगर इससे ग्रोथ आप और अच्छे पाना चाहते हैं तो लिक्विड खाद का इस्तेमाल करनी होगी। जो वर्मी कंपोस्ट होती है या फिर गोबर खाद अगर आपके पास पूरी तरह से गली सड़ी हो या डिकम्पोज हो, उसकी लिक्विड खाद हमें तैयार करनी होती है। लिक्विड खाद हमने बना रखा है, इसकी वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, इसकी एक वीडियो हमने बना रखा है। लिक्विड खाद हर आठ से दस दिन के अंतर में आपको देनी है। आप देखेंगे इस तरह से धनिया की ग्रोथ आपकी बढ़ेगी और यकीन मानिए ये धनिया दोस्तों बिल्कुल ऑर्गेनिक रूप से हमने उगाया हुआ है। इनकी खुशबू अगर आप लेंगे तो काफ़ी लाजवाब है दोस्तों। इसकी भी वीडियो आप देख सकते हैं, इसकी वीडियो हमने बना रखा है।
ऑलरेडी इसकी वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, शायद आपने देखे भी होंगे। अगर आप इसकी वीडियो नहीं देखे होंगे, अगर देखना चाहते हैं तो अभी आप डिस्क्रिप्शन पे बॉक्स पे आप जा सकते हैं। इसकी भी एक लिंक हमने मेंशन कर दिया है। अगर आप इसकी लिंक पे टच करते हैं तो आप इसकी वीडियो में शिफ्ट हो जाएंगे और इस वीडियो को पूरी डिटेल के साथ, पूरी अपडेट के साथ आप देखेंगे धनिया के बीज हमने किस तरह से ग्रो करा था, किस तरह से तैयार करा था, इसकी सॉइल, इसकी खाद और किस तरह से हमें देख रेख करनी चाहिए। पूरी केयर इसकी वीडियो पर मौजूद है। आप भी कुछ इस तरह से धनिया को उगा सकते हैं। धनिया को उगाना बहुत ही आसान है दोस्तों। आप किसी भी घर पर जो डिब्बे होते हैं या प्लास्टिक की टब है, बाल्टी है, जो भी वेस्ट बर्तन होते हैं उसमें भी आप इसे उगा सकते हैं। मैक्सिमम छः से आठ इंच के गमले में भी धनिया को बहुत ही आसानी से उगाया जा सकता है और कुछ इस तरह से रिजल्ट आपको मिलती है विंटर में। और चलिए दोस्तों, अभी मैं आपको जिंजर दिखाने वाला हूँ, अदरक की। अदरक ये देख सकते हैं, ये है अदरक का पौधा। और थर्माकोल के जो बॉक्स होती है इस तरह से, आ, इस तरह के बॉक्स में आप आ, जो जिंजर है इसे बड़ी आसानी से आप उगा सकते हैं। और इसकी रिजल्ट दोस्तों बहुत ही लाजवाब है। इसकी हार्वेस्टिंग अगर आप देखेंगे गजब की हमें अदरक मिल जाती है। इस बॉक्स में दोस्तों अदरक के हमने लगभग चार से पाँच बीज, वो भी छोटे-छोटे हमने टुकड़े जो है ग्रो करा था। और अभी इसकी हार्वेस्टिंग अगर आप देखेंगे दोस्तों, यकीन मानिए आप चौंक जाएंगे। इतने ज़बरदस्त तरीके से इसके अदरक बने हैं, वो भी फ्रेश है दोस्तों और ऑर्गेनिक भी है। ऑर्गेनिक रूप से आप अदरक को उगा सकते हैं। और इनकी राइजोम अगर आप देखेंगे बहुत ही बड़े-बड़े इनके राइजोम, जो इनके गांठें हैं, जो अदरक है वो बनी हुई है। अभी आप देख सकते हैं इनके, जब हम एक दो चार अदरक के बीज हम जब लगाते हैं तो इसके नीचे से बहुत सारे छोटे-छोटे पप्स निकलते हैं। एक दो पौधे लगाने के बाद आप देखेंगे साइड से बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे पप्स निकलते हैं, जो कि काफ़ी तेज़ी से ये डेवलप होती है और फैलती है। और आने वाले में देख दिन में देखेंगे इनकी ग्रोथ बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लगती है। ये देख सकते हैं। सबसे बड़ी बात तो इस अदरक को जब हम लगाते हैं दोस्तों तो देखने में काफ़ी खूबसूरत भी होती है और वहाँ के आसपास में इनकी खुशबू फैलती है, अदरक की भीनी भीनी खुशबू भी आती है और काफ़ी लाजवाब होती है दोस्तों। चलिए अभी मैं इसकी हार्वेस्टिंग आपको दिखाता हूँ। अदरक जो है दोस्तों अप्रैल मई के बीच में हमें लगा लेनी चाहिए। अप्रैल से मई के बीच सबसे बेस्ट मौसम होता है और लगभग आठ से नौ महीने के वक्त लगता है दोस्तों, जो कि आप देखेंगे थोड़े से अदरक लगा लेने के बाद हमें काफ़ी सारी अदरक मिल जाती है। आप देख सकते हैं ये नौ महीने की रिजल्ट है दोस्तों। नौ महीने के बाद आप देख सकते हैं हमारे अदरक कुछ इस तरह से इनकी जो पत्तियां है वो सूखने लगती है, पीलापन होने लगती है। तो आप समझ जाएं अब हमारे अदरक जो है, जो जिंजर है वो बिल्कुल मैच्योर हो चुकी है। अब ये हार्वेस्ट करने के काबिल हो चुकी है।
अभी मैं आपको चलिए दिखाता हूँ, इस थर्माकोल के बॉक्स में दो चार बीज जो हमने लगाया था, इसकी हार्वेस्टिंग आप देखें दोस्तों, बहुत ही गजब है। इसकी वीडियो ऑलरेडी हमने अपलोड कर दी है, शायद आपने देखे भी होंगे। अभी चलिए, अभी फिर से मैं आपको दिखाता हूँ इसकी हार्वेस्टिंग कितनी ज़बरदस्त मिली है।
हम्म।
हाँ चलिए यहाँ से अभी मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ।
रेडी हो?
हाँ एक रिक्वेस्ट होगी दोस्तों, अगर आ, आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो, पसंद लगता हो तो एक लाइक ज़रूर दे, इससे हमें प्रोत्साहित मिलती है, प्रोत्साहित मिलती है अगले वीडियो बनाने के लिए। अगर आप हमें लाइक देते हैं, कोई भी सवाल हो, कोई भी कमेंट्स हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। इससे वीडियो बनाने के हमें थोड़ी सी उत्साह और मिलती है और भी वीडियो हम इस तरह से अपलोड करते रहूँ, मैं करता रहूँगा, जिससे आप भी थोड़ी इन्फॉर्मेटिव, बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन हैं जो आपको मिलती रहेगी।
लीजिए भी रुको रुको।
तो आप वीडियो आपको अगर पसंद आता हो तो आप एक लाइक ज़रूर कर दें और चाहें तो आप अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। ये देख सकते हैं, अभी चलिए निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से अभी तो ऊपर से ही आपको दिख रही होगी इनकी गांठें जो अदरक है। अभी ये देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है दोस्तों, बड़े-बड़े इनके राइजोम बने हुए हैं।
वो गजब की
थोड़ी वीडियो लंबी है इसलिए चलिए मैं अभी शॉर्ट्स में आपको दिखाऊंगा।
ये आप देख सकते हैं, बहुत ही खतरनाक ये रहा दोस्तों।
काफ़ी वेट है दोस्तों और ये देख सकते हैं।
ये तरह से हमने थर्माकोल में जो है काफ़ी ये,
चलिए अभी मैं निकाल के दिखाता हूँ। इनकी मिट्टी भी हमें बहुत ही ख्याल रखनी होती है दोस्तों।
आप देख सकते
इनकी मिट्टी काफ़ी ध्यान से हमें बनानी होती है, काफ़ी हल्की लाइट वेट, बिल्कुल फॉरेस्ट मिट्टी हमें बनानी होती है।
सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अदरक जो है, वाह,
हल्की मिट्टी होती है तभी जाके अदरक जो आ, होती है, जो अदरक बनती है वो काफ़ी तेज़ी से बनती है। इनमें पानी का ख्याल हमें बहुत रखनी होती है, ओवर वाटरिंग से हमें बचनी होती है।
और ये काफ़ी राइजोम बने हुए हैं।
अदरक को इतना पानी दे ताकि मिट्टी जो है वो बिल्कुल मॉइस्ट हो सके।
यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों,
ओवर वाटरिंग से जो अदरक बनते हैं वो गलने लगते हैं, तो हमें ध्यान रखनी चाहिए।
हमने यहाँ यहाँ आप लेके आए कैमरा इस जगह पे इधर, तो क्या नहीं यहाँ सामने
और अदरक को जब भी हम लगाते हैं दोस्तों, ऐसे जगह पे हमें फ्लैश करके रखनी चाहिए जहाँ पर दिन के सात से आठ घंटे की धूप मिलनी चाहिए। प्रॉपर धूप मिलेगी तो आपके जो जिंजर के पौधे हैं वो अच्छे से ग्रो होंगे और इनके राइजोम जो है वो बड़े बड़े, काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के बनेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं खतरनाक।
यहाँ से आप देख सकते हैं इनकी मिट्टी भी आप देख सकते हैं कितनी भुरभुरी है। और ये रहा हमारा पहला हार्वेस्टिंग दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त है। मैक्सिमम इसमें हमें सात से आठ के जी हमें अदरक मिली थी। ये देख सकते हैं कि यहाँ है, और ऐसे अदरक दोस्तों हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ख़ास करके अगर ऑर्गेनिक अदरक हमें मिल जाए तो वो बहुत ही अच्छी होती है दोस्तों। अदरक एक ऐसी मेडिसिन्स हम कह सकते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल है। आयुर्वेद में भी इसका इस्तेमाल काफ़ी होती है। तो ख़ास करके अगर आप अपने घर पर यूज करना चाहते हैं तो हम, हम मेरा सजेस्ट यही होगा कि आप अदरक ज़रूर लगाएँ। दो चार अदरक लगा लेंगे तो कुछ इस तरह से इतने सारे अदरक हमें मिल जाती है। और आप ज़रा सोचिए, अगर हम इस तरह के थर्माकोल जो बॉक्स होती है उसमें तीन चार के मैक्सिमम तीन से चार बॉक्स में अगर हम लगा लेंगे तो लगभग साल भर हमें अदरक जो है वो मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होगी। और ऐसे अदरक बिल्कुल फ्रेश भी है दोस्तों, आ, हमारे लिए काफ़ी यूजफुल होगी, क्योंकि मार्केट में जितने भी ज़्यादातर वेजिटेबल आते हैं, जितने भी सब्जी आते हैं, उनमें बहुत सारे रासायनिक खाद, रासायनिक पेस्टिसाइड का इस्तेमाल की जाती है। तो हमें थोड़ी बचनी चाहिए, हमें थोड़े ध्यान देनी चाहिए अपने सेहत के ऊपर। इससे हमारे सेहत भी अच्छी होगी, थोड़ी पैसे भी बचेंगे और थोड़ी इस तरह से हमें मेहनत करेंगे तो हमारे स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होंगे। तो छोटे बहुत इस तरह से आप देख सकते हैं, ये बहुत ही बड़े राइजोम है दोस्तों, बहुत ही बड़े। अगर आप इसकी वीडियो देखना चाहते हैं डिटेल से तो अभी इसकी एक लिंक हमने दे दिया है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाएंगे तो एक लिंक हमने दिया हुआ है जिंजर के नाम से, और आप इस वीडियो को डिटेल से देख सकते हैं। पूरी अपडेट के साथ हमने बनाया है अदरक को लगाने के लिए बीज हमें किस तरह से चाहिए है, कब हमें अदरक लगानी चाहिए, किस तरह से हमें केयर करनी चाहिए, कौन सी फर्टिलाइज़र कौन सी स्टेप में देनी चाहिए, पूरी अपडेट कंप्लीट वीडियो बनी है दोस्तों। हर वीडियो हमारे चैनल पर आपको पूरी अपडेट के साथ मिलेगी, पूरी रिजल्ट के साथ मिलेगी, जो कि देखने में भी काफ़ी मज़े आएंगे, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आपके लिए भी बहुत ही यूजफुल होगी। इसलिए इस चैनल को अभी आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियो जो कि आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है दोस्तों, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। अगर इस तरह की वीडियो आप देखना पसंद करते हैं तो मुझे लगता है इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर आप पुराने सब्सक्राइबर हैं तो आपको आ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ये देख सकते हैं, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कितने बड़े बड़े राइजोम हैं इसके। ये देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी बहुत ही खुशी लगती है ऐसे गार्डनिंग अगर हम अपने टेरेस के ऊपर करें, अपने रूफ टॉप के ऊपर करें और ऐसी हार्वेस्टिंग अगर हमें मिलती है तो वाकई में दोस्तों बहुत खुशी मिलती है, बहुत ही सुकून मिलती है और हमारे लिए यूजफुल भी है। ऐसे इस तरह की वेजिटेबल जब हम अपने घर पर उगाते हैं तो वाकई में ये हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें हमने कोई भी रासायनिक खाद जैसे पोटास, यूरिया जो होती है उसका इस्तेमाल हमें नहीं करनी होती है। गोबर की खाद, पत्तों की खाद आप इस तरह की इस्तेमाल करेंगे और ऐसी बिल्कुल ऑर्गेनिक सब्जियां बाज़ार की तुलना में आप अपने घर पर खुद से उगा रहे हैं, काफ़ी बेनिफिट्स होगी आपकी हेल्थ के लिए। तो मेरा सजेस्ट यही होगा आप इस तरह से अपने घर पर भी उगा सकते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, एक राइजोम इतने बड़े-बड़े हैं, बहुत ही शानदार, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही बेमिसाल है दोस्तों। तो इतने सारे अदरक अभी हमें बिल्कुल फ्री में हम कह सकते हैं, बिल्कुल फ्री में कह सकते हैं, क्योंकि दो चार अदरक हमने छोटे-छोटे टुकड़े इस थर्माकोल के बॉक्स में लगाया था और मैक्सिमम छः से सात के जी हमें अदरक अभी मिल चुकी है। ये अदरक एक हमारे लिए काफ़ी दिनों के लिए है, एक छोटे से परिवार के लिए काफ़ी आ, आ,।